दोस्तों, इससे पहले जो मैंने दो वीडियोस बनाए थे जिसमें मैंने आपको बताया था कि अपनी वेबसाइट को आप कैसे अटैच करेंगे google analytics के साथ, साथ साथ मैंने आपको बताया था कि कस्टम डैशबोर्ड आप कैसे क्रिएट कर सकते हो। उसका फ़ायदा ये मिलता है कि आपका जो डेटा होता है वो एग्जैक्ट जो आपको चाहिए होता है वो आप कॉन्फ़िगर कर लेते हो, आपको बहुत सारा डेटा देखने की ज़रूरत नहीं होती। मतलब एग्जैक्टली जो रोज़मर्रा में हमें ज़रूरत पड़ती है उसके बारे में मैंने बताया था। तो वो दोनों वीडियो अगर आपने नहीं देखे हैं तो आई बटन में वो वीडियो आपको मिल जाएंगे, उसको देख लीजिएगा। साथ साथ आज का जो टॉपिक है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब तक आप अपने ऑडियंस को नहीं समझेंगे कि आपकी ऑडियंस कहाँ से आ रही है, कहाँ से पेज व्यू आ रहे हैं, कितनी देर वो आपके पास ठहर रही है, कितने देर लोग आपके पास सेशन बना रहे हैं, कितने नए यूज़र आ रहे हैं, कहाँ पर हमें फोकस करना है, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में कवर होने वाली हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी आप करिएगा, जिससे आने वाले सारे नोटिफिकेशंस आपको तुरंत मिल जाएं। तो उसके लिए सबसे बड़ा टैब इसमें होता है ऑडियंस का, इसमें आपने जाना है और यहाँ पर ओवरव्यू पे क्लिक कर देना है। ओवरव्यू पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके पास एक मैट्रिक्स यहाँ पर खुल के आएगी और उसमें आपको यूज़र्स दिखेंगे। आ, आपके टोटल यूज़र्स जो थे आ, इस टाइम ड्यूरेशन में 1 जुलाई से लेके 3 अगस्त 2022 तक आ, ये थे 1851, जिसमें से नए यूज़र जो थे वो 1790 थे और सेशंस जो क्रिएट हुए वो 2128 हुए और number of sessions per user 1.15 और पेज व्यू 3000 के करीब आए और एवरेज ड्यूरेशन ये रही और बाउंस रेट 82.10% रहा। अब ये आपका एक चार्ट है जिस चार्ट से आपको पता चल रहा है कि कौन से दिन कितने लोग यहाँ पर ऑनलाइन थे। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो अगस्त 2 तारीख को 73 यूज़र्स जो थे वो आए थे। अब ये तो यूज़र्स की डिटेल थी। अब इस यूज़र्स की डिटेल्स में अगर हम जाएं और हम यहाँ पर आ, सर्च कर लें आ, कि नंबर ऑफ़ न्यू यूज़र्स कितने आए, देखते हैं इसमें न्यू यूज़र्स का टैब हमें मिल जाता है, मैट्रिक मिल जाती है, तो हमें ये पता चल जाता है कि नए यूज़र्स हमारे जो हैं वो काफ़ी आ रहे हैं। 44 थे तीन तारीख को, मतलब ये कि डिस्कवर हो रही है वेबसाइट और वेबसाइट डिस्कवर होने के साथ साथ नए नए लोग इस पर आ रहे हैं। इसके साथ आप कंपेयर कर सकते हो यूज़र्स को कि आपके नए यूज़र्स कितने हैं। तो देखिए जो न्यू यूज़र्स हैं वो 65 हैं और टोटल यूज़र्स जो हैं वो हमारे 73 हैं। तो टोटल जो है मतलब रिटर्निंग यूज़र्स भी इसमें आ रहे हैं और नए यूज़र्स भी हमारे पास डेली आ रहे हैं। तो यहाँ पर जो पाई चार्ट है वो आपको ये दिखाता है कि आपका जो वेबसाइट का जो इस समय करंट सिचुएशन में सर्टेन टाइम पीरियड पे जो स्थिति चल रही है उसमें रिटर्निंग यूज़र्स जो हैं, जो आप पोस्ट लिख रहे हो आ, उस पर रिटर्निंग यूज़र्स कम आ रहे हैं, नए यूज़र्स जो हैं वो ज़्यादा आ रहे हैं। यानी कि आपकी ऑर्गेनिक रीच जो है वो नए यूज़र्स के साथ ज़्यादा बढ़ रही है। अब मेरे साथ प्रॉब्लम इस वेबसाइट में ये है कि मैं काफ़ी समय से काम नहीं कर रहा हूँ, तो मैं जैसे जैसे इस पर काम करता जाऊँगा तो मेरे रिटर्निंग यूज़र्स जो हैं, जो मेरे सब्सक्राइबर्स कह लो या ईमेल लिस्ट में कह लो या जिन्होंने सब्सक्रिप्शन या बेल आइकन को प्रेस किया हुआ है, वो सारे यूज़र्स जो हैं, बेल आइकन मतलब जो आपका नोटिफिकेशन बेल होती है वेबसाइट की, उसकी हम बात कर रहे हैं, यूट्यूब से कंपेयर मत करिएगा इसे। तो उसमें हमारे रिटर्निंग यूज़र्स बढ़ जाएंगे। लेकिन करंट सिचुएशन में अगर मैं इस वेबसाइट के बारे में बात करूं जो कि मेरे नाम से ही है, तो इसमें हमें फोकस करना है कि हमारे नए यूज़र्स तो आए आए, साथ में हमारे रिटर्निंग जो कस्टमर्स हैं या यूज विजिटर्स हैं वो भी हमें यहाँ पर मिलने चाहिए, तभी वेबसाइट जो होती है वो उस पर जो पेज व्यू आता है और जो अर्निंग्स होती है वो हमारी बढ़ती है। तो ये I think आपको समझ में आ गया होगा। इसमें अगर आपको कोई कहीं दिक्कत है तो आप पूछ लीजिएगा। इसके साथ साथ फिर आप कंट्रीज़ को देख सकते हैं कि कौन सी कंट्री जो है सबसे ज़्यादा हिट लेके आ रही है। तो इंडिया ऑब्वियसली बात है, हिंदी की वेबसाइट है तो इंडिया में आएगी, पाकिस्तान से आएगी वो वहाँ पे भी हिंदी समझ में आती है, यूनाइटेड स्टेट्स में आएगी, ऑस्ट्रेलिया, फिलीपींस। तो डिस्कवरी जो है वेबसाइट की वो ठीक ठीक है, दस बारह कंट्री जो हैं वो आ रही हैं। इसमें आप फुल रिपोर्ट भी यहाँ से देख सकते हो, आपको फुल रिपोर्ट से पता चल जाएगा कि आ, क्या स्थिति आपके आ, जो वेबसाइट है वो कौन-कौन सी कंट्रीज़ में जा रही है। तो ये पूरी की पूरी आ जाती है, ठीक है। इसमें 83 के करीब पेजेस हैं, तो आप आ, जो है आ, देख पाओगे कि लगभग लगभग इस टाइम पीरियड में सभी वेबसाइट वेबसाइट जो है वो सभी जगह हमारी जा रही है। आगे बताऊंगा आपको ई कॉमर्स, गोल सेटिंग, वो सारी चीज़ें आपके साथ मैं शेयर करूंगा। ओवरव्यू में दोबारा चलते हैं और अंडरस्टैंड करते हैं कि क्या है ओवरव्यू का पूरा सिस्टम। इसके बाद आप सिटीज़ को भी चेक कर सकते हो कि कौन सी सिटी जो है सबसे ज़्यादा आपको हिट दे रही है। तो अगेन यहाँ पर फुल रिपोर्ट आप देख सकते हो। इसके साथ साथ ब्राउज़र्स को आप देख सकते हो कि कौन कौन से ब्राउज़र से आपको लोग देखते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम आप देख सकते हो। एंड्रॉयड है, आईओएस है, मैकिनटोश है, लाइनक्स है, क्रोम है, क्रोम बुक से भी लोग आपको देख रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं, मतलब एक तरीके से सारा डेटा जो होता है एनालिसिस का वो आप यहाँ पर देख सकते हो। उसी के साथ मोबाइल में भी आप सर्विस प्रोवाइडर स्क्रीन रेजोल्यूशंस को यहाँ पर कंसिडर कर सकते हो। तो अगर आपका कोई कंटेंट ऐसा है जिसमें आप इमेजेस इस्तेमाल करते हो तो आप इसको ध्यान में रखते हुए रेजोल्यूशन वगैरह सारी चीज़ों को यहाँ पर देख सकते हो। इसके बाद फिर आता है एक्टिव यूज़र्स, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपके जो वेबसाइट है या आपका जो ब्लॉग है उस पर एक दिन में कितने एक्टिव यूज़र्स रहते हैं टाइम फ्रेम में। तो यहाँ पर जैसे जुलाई तारीख को सैंतालीस जो थे वो एक्टिव यूज़र्स थे। इस तरह से आप सात दिन का देख सकते हो, चौदह दिन का देख सकते हो, अट्ठाईस दिन का देख सकते हो और कंपेयर कर सकते हो। अगेन ये आपको हेल्प करता है कि आपकी जो वेबसाइट है उस पर पर डे के हिसाब से और डे के हिसाब से कितने सेशंस बन रहे हैं और कितने पेज व्यू और एक्टिव यूज़र्स आपको मिल रहे हैं। तो अब यहाँ से आप ये डिसाइड करते हो कि जो एक्टिव यूज़र्स हैं, जैसे सपोज़ करो कि पंद्रह तारीख का खुला हुआ है यहाँ पे, तो एक दिन में तिरसठ थे, सात दिन में चार सौ सत्रह थे, चौदह दिन में आठ सौ तैंतीस थे, अट्ठाईस दिन में सत्रह सौ के आसपास थे। तो इसको आप कैसे बढ़ा सकते हो, इंगेजिंग कंटेंट बना के बना बढ़ा सकते हो। वो हम आगे जब मेरे और कोर्सेज में इसमें डालूंगा तब आपको समझ में आएगा। फिलहाल आप एनालिटिक्स सीख रहे हैं तो थोड़ा सा सीखिए, और ये मान के चल रहा हूँ कि आपके पास वेबसाइट है या ब्लॉग है, नहीं है तो प्रीवियस वीडियो ब्लॉग्स के ऊपर काफ़ी सारी बनाई हुई हैं, आप उसे देखिए और बनाइए।
इसमें एक नया एडिशन है लाइफ टाइम वैल्यूज़, जो कि अभी फुल फ्लेज तरीके से नहीं आया, लेकिन मेरी मानिए ये बहुत ही इंटरेस्टिंग एक फ़ीचर है। अगर आपने इसको आज समझ लिया तो आपको बहुत सारी चीज़ें आसान हो जाएंगी करने में और आप बहुत आसानी के साथ फिर अपनी वेबसाइट को और अच्छे से समझ पाएंगे। अब ये जो लाइफ टाइम वैल्यूज़ है ना, ये वैल्यू का मतलब क्या होता है कि कीमत, आपकी कीमत क्या है, आपका जो ट्रैफिक आ रहा है वो कौन सा वैल्यूबल है और कौन सा नॉन वैल्यूबल है। They this is very important. अब यहाँ पर आप ई कॉमर्स की गोल सेटिंग भी कर सकते हो कि कहाँ से लीड्स आ रही हैं, कहाँ से आ, मेरे पास सेल्स आ रही है, वो सारी चीज़ें भी आप यहाँ से डिफाइन कर सकते हो। वो आने वाले दिनों में जब मैं आपको ई कॉमर्स की वेबसाइट का बताऊँगा तब मैं आपको बताऊँगा, लेकिन फ़िलहाल के लिए हम यहाँ करते हैं पेज व्यू पर यूज़र। पेज व्यू हमारा कितना आ रहा है, ये 90 डेज़ का सारा सिस्टम होता है, ये ध्यान रखना। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ थर्टी फोर फाइव डेज़ लेटेस्ट के मैं यहाँ पर ले लेता हूँ। तो ये ग्राफ है, ये ग्राफ जो होता है ये अप एंड डाउन यहाँ पर होता रहता है और एक सा भी चलता रहता है, ठीक है। तो इसमें आपको अगेन ये पता चलता है कि आपका ये जो 35 दिन थे जो मैंने यहाँ पर सेलेक्ट किए, इन 35 दिनों में आपकी जो ऑर्गेनिक सर्च है वो सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिल रही है। मतलब ये कि लोग सर्च करके आपकी वेबसाइट पर आ रहे हैं। नंबर ऑफ़ पेज व्यू जो आ रहे हैं वो 1800 के करीब आए हैं 35 दिनों में, और 1400 लोग जो आए हैं वो केवल आपकी वेबसाइट पर एक तरीके से सर्च करके आए हैं। तो दैट मीन्स आपका जो एसईओ पार्ट है उसको और इम्प्रूव अगर हम कर लें तो वो ये जो सर्चेज हैं और ये जो ऑर्गेनिक सर्च है ये हमारी और इम्प्रूव हो सकती है। अब आपके मन में आया होगा कि ये कहाँ से हो सकती है, कहाँ से पता चलेगा कि कौन सी चीज़ से हमारे पास आया है। वो आता है आपको सर्च कंसोल से पता चल जाता है आपको कि पिछले 28 दिनों में या 35 दिनों में सबसे ज़्यादा जो पेज है वो आपका कौन सा चल रहा है, उसको और क्या इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, उसमें और कौन सा आउटबाउंड आउटबाउंड लिंक लगा सकते हैं। वो सारी चीज़ें जो है जब मैं सर्च कंसोल का कोर्स स्टार्ट करूँगा उसमें आपको बताऊँगा। अब ड्यूरेशंस यहाँ पर जो आ रही है 1.4 की आ रही है यहाँ पर। इसके साथ साथ यहाँ पर एक चीज़ होती है एक्विजिशन सोर्स, वो आप देख सकते हो जो है कहाँ से सोर्स जो है आ रहा है। तो गूगल जैसे ऑर्गेनिक सर्च से आ रहा है, टारगेट डायरेक्ट है, मतलब ये क्लिक जो सीधा कर रहे हैं वो आ रहे हैं, एंड साथ साथ यूट्यूब से हमारे पास आ रहा है, क्योंकि यूट्यूब पे हमारा एक चैनल है तो वहाँ पर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल के रखता हूँ, तो बहुत सारे लोग उस पर क्लिक करते हैं, उस पर क्लिक करके वो जाते हैं। साथ साथ बिंग जो सर्च इंजन है वहाँ से आ रहा है। इंस्टाग्राम पे मैंने अपने चैनल का लिंक डाला हुआ है, सॉरी वेबसाइट का लिंक डाला हुआ है, तो वहाँ से भी लोग क्लिक करते हैं और वहाँ से भी लोग आते हैं। याहू से आ रहे हैं, एरएफ से आ रहे हैं, एंड ब्लॉगर से भी लोग आ रहे हैं और फीड बर्नर से भी आ रहे हैं। तो ये सारा जो है ये आपको मिलता है। इसके अलावा इसमें और भी कुछ चीज़ें हैं जो इंस्टाग्राम, फेसबुक और I am Facebook से भी आ रहे हैं, क्योंकि मैंने फेसबुक पे भी अपनी बायो में, अपनी प्रोफाइल में अपनी वेबसाइट का नाम यहाँ पर जो है दिया हुआ है।
अब इससे हमें क्या मिलता है इसको समझ लीजिए। अगेन यहाँ पर आपको अपनी सर्च की सही करना होगा। यूट्यूब पर अगर आपका चैनल है तो अगर आप कोई आर्टिकल लिख रहे हैं और इसके ऊपर वीडियो भी बना रहे हैं तो आप कह सकते हैं कि इस आर्टिकल को अपनी वेबसाइट पर पढ़ सकते हो, या किसी तरह से आप अपनी वेबसाइट पर लोगों को लेकर आओ। आ, कोई भी मीडियम हो सकता है, यूट्यूब के माध्यम से हो सकता है, एडवर्टाइजमेंट के माध्यम से हो सकता है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर कर सकते हो। तो आई थिंक आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट जो पार्ट बचे हैं उसके बारे में हम आगे वीडियो में बात करेंगे। तब तक हमारे साथ बने रहो और वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो आगे शेयर ज़रूर करना। बहुत बहुत धन्यवाद।